Hello everyone, welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं भुट्टे के भजिया या पकोड़े। ये मालवा में बहुत ही famous है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं और हेल्दी भी हैं। नॉर्मली बारिश के मौसम में भुट्टे मार्केट में दिखाई देते हैं, तो जब भी आपको भुट्टे मार्केट में दिखाई दें तो भुट्टे लें और इस तरह से भजिया बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये भजिया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, जो न्यू व्यूअर्स हैं वो सब्सक्राइब करें। ऐसे वीडियोज़ मैं लेके आती रहती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। मैंने यहाँ पे दो भुट्टे ले लिए हैं। अगर आपको बिल्कुल दूधिया वाले भुट्टे मिले हैं मार्केट में तो वो लीजिएगा, लेकिन मुझे इस तरह के मिले, थोड़े से ये पके हैं, लेकिन इनसे भी पकोड़े बहुत ही अच्छे टेस्टी बनेंगे, बहुत ज़्यादा टेस्ट में फ़र्क नहीं होता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसको इस तरह से ग्रेट कर लेंगे कद्दूकस से। ग्रेट करते टाइम थोड़ा सा केयरफुल रहें, कभी-कभी हाथ में भी लग जाता है। तो ये देखिए मैंने दोनों भुट्टे कद्दूकस कर लिए हैं और ये एक कटोरी से भी ज़्यादा भुट्टा निकल आया है। अब हम इसमें दूसरे Ingredients डालेंगे। भुट्टे थोड़े से पके हुए थे इसलिए ड्राई है और मैंने यहाँ पे आधा कटोरी बेसन लिया है। इसको हम एक साथ नहीं डालेंगे, धीरे धीरे करके डालेंगे। और ये एक कटा हुआ प्याज बारीक कटा हुआ डाल दिया है हमने। और बेसन की क्वांटिटी डिपेंड करेंगी। भुट्टा अगर थोड़ा सा पका हुआ है तो बेसन कम जाएगा, भुट्टा अगर कच्चा है बिल्कुल दूधिया है तो हो सकता है बेसन ज़्यादा जाए। यहाँ पे हरी मिर्ची और हरा धनिया डाल दिया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। एक चम्मच, छोटी चम्मच मैंने जीरा पाउडर, जीरा डाल दिया है और ये red chilli powder डाल दिया है और ये है हल्दी पाउडर। अगर आप चाहें तो यहाँ पे धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। और ये है अजवाइन, आधा चम्मच अजवाइन है जिसको हम क्रश करके डाल देंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और ये आधा चम्मच मैंने अमचूर पाउडर डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे Ingredients को। और फिर इसके बाद हम देखेंगे अगर हमें पानी की ज़रूरत होगी तो फिर पानी डालेंगे। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा भुट्टा जो था वो थोड़ा सा सूखा हुआ था, पका हुआ था, इसीलिए यहाँ पे मैं धीरे-धीरे करके बिल्कुल पानी डाल दी हूँ। हो सकता है कि आपको पानी की ज़रूरत ना पड़े, भुट्टे के ऊपर टोटली डिपेंड करता है। अगर भुट्टा कच्चा होगा तो मिक्सचर अपने आप ही गीला हो जाएगा, उसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे मुझे बहुत सूखा लग रहा था, बिल्कुल अच्छे से कंबाइन नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने बचा हुआ बेसन भी ऐड कर लिया है। और धीरे-धीरे करके बिल्कुल हम पानी मिलाते जा रहे हैं। बैटर की कंसिस्टेंसी पतली नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा हम टाइट रखेंगे। भुट्टे का, अ, बैटर थोड़ा सा टाइट रहता है तभी bhutte ke pakode अच्छे क्रिस्प बनते हैं। तो ये है फाइनल कंसिस्टेंसी, इससे ज़्यादा गीला हमें नहीं रखना है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा टाइट है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था।
उसमें से एक चम्मच हम ऑयल का डाल लेंगे। इससे भुट्टे के पकौड़े बहुत ही क्रिस्प बनेंगे और धीरे धीरे करके हम हाथ से ही डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है, मीडियम टू हाई रखना है। अगर गैस का फ्लेम सिम रहेगा तो पकौड़ों में बहुत ज़्यादा ऑयल चला जाएगा, जो कि ऑयली पकौड़े बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। सारे मैंने पकौड़े इसी तरह से हाथ से डाल दिए हैं और इन पकौड़ों में ऑयल भी बहुत कम लगता है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा मैंने बहुत कम ऑयल डाला है और जब ये सिक भी जाएंगे तब भी मैं दिखाऊंगी कि कितना ऑयल लगा था। तो ये हेल्दी होने के साथ साथ में टेस्टी भी लगते हैं और बहुत ज़्यादा इनमें ऑयल भी नहीं लगता है। तो जब भी आपको सीज़न में भुट्टे मिलें तो आप इस तरह से बनाइए। इसके मौसम में चाय के साथ, सॉस के साथ या फिर धनिए की चटनी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इनको हम उलट पुलट करके कम से कम पाँच से सात मिनट लग जाते हैं, सेक लेंगे इनको, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे। अगर आपको लगता है कि गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई हो गया है तो आप मीडियम कर दीजिए गैस का फ्लेम, लेकिन बिल्कुल क्रिस्प होने तक ये पकाने हैं। इनको थोड़ा सा टाइम लगेगा सिकने में अंदर तक, लेकिन ये टेस्टी बहुत ही लगते हैं खाने में। और ये देखिए पाँच से सात मिनट में ही ये पकोड़े बिल्कुल क्रिस्पी बन के तैयार हो गए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके एक एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर सकते हैं। जो न्यू व्यूअर्स हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। पाँच छः मिनट में ही पकोड़े कितने क्रिस्पी बनके तैयार हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। बिल्कुल क्रिस्प बने हैं। तो इस तरह से मैंने एक बड़ी वाली छलनी ले ली है और इसके ऊपर रख लेंगे और सारा जो भी एक्सेस ऑयल होगा वो ड्रेन हो जाएगा इस तरह से। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा कि बहुत ही क्रिस्पी हैं ये पकौड़े। और ऑयल देखिए कितना कम ऑयल लगा है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ लाके। बहुत ही परफेक्ट ये पकौड़े बने हैं। ये देखिए आपको दिखाई दे रहे होंगे, बहुत ही क्रिस्पी हैं ये पकौड़े। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें आप जब भी बारिश के मौसम में आपको भुट्टे मिलें। और ये मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। गर्मा गर्म सर्व कर देंगे हम चटनी के साथ, सॉस के साथ या फिर सिंपली चाय के साथ में आप सर्व कीजिए। देखिए बहुत ही क्रिस्पी हैं। यहाँ पे मैंने दूसरे पकौड़े भी डाल लिए हैं, बचा हुआ बैटर जो था उसके भी मैंने बना लिए हैं, बिल्कुल अच्छे से सिक गए हैं। इनको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। टोटल मिला के टेन मिनट्स में ही ये सारे पकौड़े बन के तैयार हो जाते हैं। एक तरफ आप चाय रख दीजिए, दूसरी तरफ आप पकौड़े बना लीजिए। मैंने भी ऐसे ही किया है, यहाँ पे पकौड़े भी बन के तैयार हो गए हैं और दूसरी साइड में मैंने चाय रख दी थी, चाय भी बन के तैयार हो गई है। इनको भी अब हम निकाल लेंगे। तो सारे पकौड़े मैंने सेक के तैयार कर लिए हैं और ऑयल आप देख रहे होंगे सारा का सारा ऑयल अभी रखा हुआ है कढ़ाई में। तो ऑयल तो बहुत कम लगता है, लेकिन आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है।
मीडियम टू हाई कर सकते हैं, लेकिन सिम नहीं करेंगे। सिम करने से पकौड़ों में बहुत ज़्यादा ऑयल चला जाएगा, जिससे कि ऑयली पकौड़े बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं खाने में, अनहेल्दी हो जाएंगे। तो इनको भी हम सर्व कर देंगे बिल्कुल गर्मा गर्म और चाय के साथ और सॉस के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। हरी चटनी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। आजकल मैं मैंगो सीरीज़ लेके आई हूँ, जिसमें मैंने मैंगो श्रीखंड, आम का अचार, ग्रेटेड मैंगो पिकल डाला है, इंस्टेंट मैंगो पिकल है, वो भी चेक कर सकते हैं, लिंक्स मैं दे दूँगी।